Hello students, welcome back to our English class. Class 10th का FOOTPRINTS WITHOUT FEET से नया चैप्टर हम आज शुरू कर रहे हैं। चैप्टर का नाम है भोली। ठीक है, इंटरेस्टिंग सी स्टोरी है। ठीक है, कुछ इमेजेस आप बोर्ड पर देख पा रहे हैं अपने सामने। इन इमेजेस को हम जैसे जैसे चैप्टर रीड करेंगे मैं आपको एक्सप्लेन करता जाऊंगा, राइट। अभी फिलहाल आपको क्या करना है, आपको अपनी बुक ओपन करनी है और मेरे साथ साथ स्टोरी को रीड करना है। ठीक है, तो let's begin. From her very childhood Bholi was neglected at home. अपने बचपन से ही भोली को उसके घर पर नेग्लेक्ट किया जाता था। Why did her teacher take special interest in her? तो फिर भोली के टीचर ने उनमें स्पेशल इंटरेस्ट क्यों लिया? Did Bholi measure up to her teacher's expectations? और क्या भोली अपने टीचर के एक्सपेक्टेशंस को पूरा कर पाई? वो सब कुछ हम इस चैप्टर में देखेंगे। हम ये समझेंगे कि भोली है कौन। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। हर नेम वॉज सुलेखा। ठीक है, ये जो भोली है इसका रियल नेम क्या था? इसका रियल नेम था सुलेखा। ठीक है, But since her childhood, everyone had been calling her Bholi the simpleton. लेकिन भोली के बचपन से ही सब लोग उसे क्या कहते थे? भोली बुलाते थे, अ सिंपल्टन। सिंपल्टन मीन्स एक ऐसा इंसान जिसको कोई भी आसानी से बेवकूफ बना दे, जो बहुत भोला भाला हो। ठीक है, तो सब सुलेखा को क्या कहते थे? अ सिंपल्टन, Bholi. She was the fourth daughter of Nambardar Ramlal. ठीक है, वो फोर्थ डॉटर थी रामलाल की। और रामलाल कौन थे? कौन थे? अ, नंबरदार थे, मतलब रेवेन्यू ऑफिसर थे जो गांव के लोगों से रेवेन्यू कलेक्ट करते थे, गवर्नमेंट के लिए टैक्सेस कलेक्ट करने का काम करते थे। When she was 10 months old, she had fallen off the cot on her head and perhaps it had damaged some part of her brain. अब क्या हुआ? When Bholi was 10 months old, fallen from her cot. Cot means bed. जब भोली 10 महीने की थी तो वो अपने, अ, बेड से गिर गई थी, कॉट ऑन हर हेड, अपने सिर के, अ, बल। और उस वजह से क्या हुआ, भोली के ब्रेन का कुछ पार्ट डैमेज हो गया, ठीक है। That was why she remained a backward child and came to be known as Bholi the simpleton. और इसी वजह से वो और बच्चों की जितनी एक्टिव नहीं थी, ठीक है, अ, एक बैकवर्ड चाइल्ड थी, ठीक है, चीज़ों को समझने में उसे समय लगता था और इसी वजह से सब उसे क्या कहने लगे, भोली कहने लगे, यानी a simpleton. At birth the child was very fair and pretty. अब जब भोली पैदा हुई थी तब वो बहुत सुंदर थी, अ, बहुत फेयर थी। But when she was 2 years old she had an attack of smallpox. लेकिन फिर जब वो 2 साल की हुई, यहाँ लिखते हैं, हम्म, at the age of 2 years was attacked by smallpox. ठीक है, उसे क्या हो गया, स्मॉल पॉक्स हो गया। ठीक है, अब स्मॉल पॉक्स तो कोई बड़ी दिक्कत नहीं थी, बट प्रॉब्लम क्या हुई, स्मॉल पॉक्स की वजह से इसके पूरे फेस पर मार्क, मार्क्स रह गए, निशान रह गए। ठीक है, But when she was 2 years old, she had an attack of smallpox. Only the eyes were saved, but the entire body was permanently disfigured by deep black pock marks. ठीक है, इसकी आँखें तो बच गई, लेकिन पूरी बॉडी पर डार्क, अ, ब्लैक पोक मार्क्स बन गए। ठीक है, Little Sulekha could not speak till she was 5. जब तक सुलेखा 5 साल की नहीं हुई तब तक वो बोल नहीं पाती थी। And when at last she learned to speak, और जब फाइनली उसने बोलना सीखा, she stammered. वो क्या करती थी, स्टैमर करती थी, हकलाती थी। The other children often made fun of her and mimicked her. दूसरे बच्चे अक्सर उसका मजाक बनाते थे, ठीक है, उसकी नकल उतारते थे। As a result she talked very little, और इस वजह से वो बहुत कम बोलती थी।
Ramlal had seven children. अब भोली के जो फादर थे रामलाल, उनके टोटल सात बच्चे थे। Three sons and four daughters, तीन बेटे और चार लड़कियाँ, बेटियाँ। And the youngest of them was Bholi, और भोली उन सब में सबसे छोटी थी। It was a prosperous farmer's household and there was plenty to eat and drink. वो एक प्रॉस्परस फार्मर्स हाउस होल्ड था, उनके पास पैसे की कोई कमी नहीं थी, खाने पीने की कोई कमी नहीं थी। ठीक है, अब आगे देखें। All the children except Bholi were healthy and strong. सारे बच्चे भोली को छोड़कर हेल्दी थे, स्ट्रांग थे। The sons had been sent to the city to study in schools and later in colleges. Ramlal ने अपने बच्चों को, लड़कों को पढ़ाई के लिए कहाँ भेजा? शहर में भेजा, बाद में कॉलेजेस में भेजा। ऑफ द डॉटर्स, जहाँ तक बेटियों की बात थी, राधा द एल्डेस्ट, जो सबसे बड़ी बेटी थी Radha, had already been married, उसकी ऑलरेडी शादी हो चुकी थी। The second daughter Mangla's marriage had also been settled. जो दूसरी बेटी थी मंगला, उसकी भी शादी लगभग तय हो चुकी थी। And when that was done, Ramlal would think of the third Champa. और जब सेकंड डॉटर की शादी भी फिक्स हो गई तो रामलाल किसके बारे में सोचने लगे? अपनी तीसरी बेटी यानी चंपा की शादी के बारे में सोचने लगे। मतलब टिपिकल ट्रेडिशनल इंडियन मेंटेलिटी कि भाई लड़कियाँ जैसे ही बड़ी हो उनकी शादी कर दी जाए। They were good looking healthy girls. अब रामलाल की जो बेटियाँ थी वो गुड लुकिंग थी, हेल्दी थी, and it was not difficult to find bridegroom for them. और रामलाल को उनके लिए एक अच्छा लड़का ढूँढने में कोई तकलीफ नहीं हुई। But Ramlal was worried about Bholi. लेकिन रामलाल को सिर्फ और सिर्फ किसकी चिंता थी? भोली की चिंता थी। She had neither good looks nor intelligence. क्यों चिंता थी भोली की? क्योंकि एक तो भोली जो है वो मेंटली थोड़ा सा वीक थी, ठीक है, she was a slow learner, and secondly she was not good looking, वो दिखने में भी अच्छी नहीं थी। तो इस वजह से रामलाल को ऐसा लगता था कि भोली की शादी कैसे होगी। Bholi was seven years old when Mangla was married. अब भोली उस समय सात साल की थी जब मंगला की क्या कर दी गई, शादी कर दी गई। The same year a primary school for girls was opened in their village. और उसी साल गाँव में क्या किया गया, गर्ल्स के लिए एक प्राइमरी स्कूल ओपन किया गया। The tehsildar Sahib came to perform its opening ceremony. अब इस गाँव के जो स्कूल था उसकी ओपनिंग सेरेमनी के लिए किसे बुलाया गया?
तहसीलदार को। ठीक है, तहसीलदार साहब को बुलाया गया। ही सेड टू रामलाल, और जब वो इनॉग्रेशन के लिए आए तो उन्होंने रामलाल से क्या कहा? उन्होंने रामलाल से कहा, as a revenue official you are the representative of government in the village. तुम इस गाँव के, अ, रेवेन्यू ऑफिसर हो, नंबरदार हो, तो एक तरीके से तुम इस गाँव में गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट करते हो। तुम किसके रिप्रेजेंटेटिव हो? गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव हो, ठीक है। अ, so you must set an example to the villagers. तुम्हें इस गाँव के लिए एक एग्जाम्पल सेट करना चाहिए। इस गाँव में जहाँ पर लड़कियों की पढ़ाई को ज़रूरी नहीं समझा जाता, वहाँ पर तुम्हें अपनी बेटियों को स्कूल भेजकर गाँव के लोगों के लिए एक एग्जाम्पल सेट करना चाहिए कि, अ, वो भी अपनी बेटियों को पढ़ने के लिए भेजें, ठीक है। That night when Ramlal consulted his wife, she cried. अब रामलाल टेंशन में आ गया, वो घर आया, उसने ये बात अपनी वाइफ को बताई तो उसकी वाइफ चिल्लाने लगी। उसने कहा, आर यू क्रेजी, तुम पागल हो गए हो? If girls go to school who will marry them? अगर लड़कियाँ स्कूल जाएँगी तो उनसे शादी कौन करेगा? But Ramlal had not the courage to disobey the tehsildar. लेकिन रामलाल में इतनी हिम्मत नहीं थी कि तहसीलदार साहब के आदेश को मना करे, क्योंकि वो सीनियर गवर्नमेंट ऑफिसर था, ठीक है। रामलाल एक, अ, गवर्नमेंट एम्प्लॉय था, तो उसको ये डर था कि अगर मैं तहसीलदार की बात नहीं मानूँगा तो मेरी नौकरी वगैरह सब चली जाएगी। At last his wife said, अब फाइनली रामलाल की वाइफ ने कहा, I tell you what to do, चलो मैं तुम्हें बताती हूँ कि तुम क्या कर सकते हो। सेंड BHOLI टू स्कूल, एक काम करो, BHOLI को स्कूल भेज दो, ठीक है। Uh, as it is there is little chance of her getting married, वैसे भी उसकी शादी का तो कोई चांस है नहीं, क्योंकि वो दिमाग से भी कमज़ोर है, शक्ल सूरत से भी अच्छी नहीं है, तो उसकी शादी का कोई चांस है नहीं। With her ugly face and lack of sense, let the teachers at school worry about her. तो एक काम करो, उसको स्कूल भेज दो, तो तहसीलदार की बात भी रह जाएगी कि रामलाल ने अपनी बेटी को स्कूल पढ़ने के लिए भेजा और हमें कोई टेंशन भी नहीं होगी, क्योंकि हमें वैसे भी पता है कि उसकी शायद शादी होगी ही नहीं।
The next day Ramlal caught Bholi by the hand and said, अब अगले दिन रामलाल ने भोली का हाथ पकड़ा और उससे कहा, कम विद मी, मेरे साथ चलो, I take you to school, मैं तुम्हें स्कूल लेकर चलूँगा। भोली वॉज फ्राइटेंड। अब जैसे ही भोली ने यह सुना, भोली एकदम से डर गई, ठीक है। She did not know what a school was like, उसे पता ही नहीं था कि स्कूल क्या होता है। तो उसे ये कहा, एकदम से उसको उठाकर कहा कि चलो मैं तुम्हें स्कूल ले चलूँगा, तो वो घबरा गई कि पता नहीं मुझे कहाँ ले जाएँगे। She remembered how a few days ago their old cow Lakshmi had been turned out of the house and sold. उसको क्या याद आया? उसको याद आया कि अभी कुछ दिन पहले ही हमारी जो पुरानी गाय थी लक्ष्मी, उसको भी ऐसे ही घर से बाहर लेकर गए थे और उसको बेच दिया था। तो भोली डर गई कि कहीं ऐसा ना हो कि ये मुझे भी ले जाकर बेच दें। No no, she shouted in terror and pulled her hands away from her father's grip. अब वो चिल्लाने लगी कि नहीं नहीं, मुझे नहीं जाना, और उसने अपना हाथ पीछे खींच लिया। What's the matter with you, you fool, shouted Ramlal. Ramlal ने चिल्ला के कहा, क्या दिक्कत है तुम्हारे साथ बेवकूफ? I am only taking you to school, मैं तुम्हें सिर्फ स्कूल ही तो लेकर जा रहा हूं। Then he told his wife, और फिर उसने अपनी वाइफ को कहा, let her wear some decent clothes today, इसे कुछ ढंग के कपड़े पहनाओ आज, और else what will the teachers and the other school girls think of us when they see her, वरना जब टीचर्स और गांव की दूसरी लड़कियां इसे देखेंगी तो हमारे बारे में क्या सोचेंगी कि नंबरदार साहब की जो बेटी है वो ऐसे गंदे से कपड़ों में रहती है, तो इसको ढंग के कपड़े पहनाओ। New clothes had never been made for Bholi. Bholi के लिए कभी भी आज से पहले नए कपड़े नहीं बनवाए गए थे। The old dresses of her sisters were passed on to her. उसकी बहनों की जो पुरानी ड्रेसेस होती थी वही किसको पहना दी जाती थी? भोली को पहना दी जाती थी। No one cared to mend or wash her clothes. कोई इस बात की परवाह नहीं करता था कि भोली के कपड़े धुले हुए हैं या नहीं, साफ हैं या नहीं। But today she was lucky to receive a clean dress. लेकिन आज उसको एक साफ सुथरी ड्रेस मिली थी, which had shrunken after many washing, जो बार बार धुल धुल कर क्या हो गई थी, छोटी हो गई थी, and no longer fitted Champa, और अब चंपा को नहीं आती थी। She was even bathed, भोली को आज नहलाया भी गया, and oil was rubbed into her dry and matted hair, उसके सूखे हुए बालों में आ, क्या लगाया गया, तेल लगाया गया। Only then did she begin to believe that she was being taken to a place better than her home. और जब उसको इतना अच्छे से तैयार किया गया तब जाकर भोली को लगा कि उसे किसी अच्छी जगह पर ले जाया जा रहा है जो उसके घर से ज्यादा अच्छी है।
When they reached the school the children were already in their classrooms. अब जब रामलाल और भोली स्कूल पहुँचे तो बच्चे ऑलरेडी अपने क्लासरूम्स में बैठ चुके थे। Ramlal handed over his daughter to the head headmistress. Ramlal ने अपनी बेटी को यानी भोली को हेड मिस्ट्रेस के हवाले कर दिया, हैंड ओवर कर दिया। Left alone the poor girl looked about her with fear laden eyes. अब भोली जो है वो हेड मिस्ट्रेस के साथ अकेली रह गई, तो वो डर से हेड मिस्ट्रेस को देखने लगी कि पता नहीं अब मेरे साथ क्या होगा। देयर वर सेवरल रूम्स, वहाँ उस स्कूल में बहुत सारे रूम्स थे, and in each room girls like her squatted on mats. तो भोली ने देखा कि उन सब रूम्स में भोली के जैसी ही लड़कियाँ चटाइयों पर, मैट्स पर बैठी हुई हैं, रीडिंग फ्रॉम बुक्स और राइटिंग ऑन स्लेट्स। वो या तो बुक्स को पढ़ रही हैं या फिर स्लेट पर लिख रही हैं। The headmistress asked Bholi to sit down in a corner in one of the classroom. तो हेडमिस्ट्रेस ने भोली से कहा कि इस क्लासरूम के कॉर्नर में जाकर बैठ जाओ। अब आगे क्या हुआ? Bholi did not know what exactly a school was like and what happened there. Bholi को अब ये समझ में नहीं आ रहा था कि स्कूल कैसा होता है या स्कूल में क्या होता है, ठीक है, पर वो खुश थी। But she was glad to find so many girls almost of her own age present there. But Bholi इस बात से खुश थी कि वहाँ पर उसके जैसी एज की और भी बहुत सारी लड़कियाँ थी, ठीक है। She hoped that one of these girls might become her friend. और भोली ने सोचा कि शायद इन लड़कियों में से कोई एक लड़की मेरी फ्रेंड बन जाए। The lady teacher who was in the class was saying something to the girls, but Bholi could understand nothing. जो टीचर उस समय क्लास में थी वो उन लड़कियों को कुछ बोल रही थी, लेकिन भोली को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। She looked at the pictures on the wall. वो वॉल पर लगे हुए पिक्चर्स को देखने लगी। The colours fascinated her. उन पिक्चर्स के जो कलर्स थे वो भोली को बहुत ज़्यादा अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहे थे। The horse was brown just like the horse on which the tehsildar had come to visit their village. उसने देखा कि वो जो हॉर्स था वो हॉर्स कैसा था, ब्राउन था, बिल्कुल उस हॉर्स के जैसा जिस हॉर्स पर तहसीलदार साहब उनके गाँव आए थे, ठीक है। उसने देखा the goat was black like the goat of their neighbour. उसने देखा कि जो बकरी है वो ब्लैक है, बिल्कुल इसके पड़ोसियों के बकरी के जैसी। The parrot was green like the parrot she had seen in the mango orchard. ठीक है, उसने देखा कि जो पैरेट है वो ग्रीन कलर का है, बिल्कुल उस पैरेट के जैसा जो इसने कहाँ देखे थे? मैंगो के, आम के बागों में देखे थे। And the cow was just like their Lakshmi. और वो जो काउ है, जो जिस काउ की फोटो लगी हुई थी, वो काउ बिल्कुल उनके लक्ष्मी के जैसी थी। ठीक है। And suddenly Bholi noticed that the teacher was standing by her side smiling at her. तो भोली उन सब पिक्चर्स को देखने में बिजी थी और तभी उसने देखा कि टीचर बिल्कुल उसके पास में आकर खड़ी हो गई हैं और भोली को देखकर स्माइल कर रही हैं। अब यहाँ पर इस पर्टिकुलर पैराग्राफ से हमें भोली के कैरेक्टर के बारे में एक बहुत इंपॉर्टेंट बात पता लगती है। हमें क्या पता लगता है? हमें ये पता लगता है that though Bholi is a simpleton, ठीक है, वो बहुत सीधी साधी है, ठीक है, स्लो लर्नर है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि भोली जो है वो बिल्कुल माइंडलेस है, उसमें बिल्कुल दिमाग ही नहीं है, ऐसा नहीं है। She has a brain, she has a mind, वो सोच सकती है, वो समझ सकती है, ठीक है। इसके हमें अभी तक दो इंस्टेंस देखने को मिले हैं। पहला, जब उसके फादर ने उसे कहा कि मैं तुम्हें स्कूल लेकर जाऊंगा, तो भोली ने तुरंत उस सिचुएशन को किससे रिलेट किया? अपनी काउ वाली सिचुएशन से। उसने तुरंत ये समझ लिया कि भाई आ, कुछ दिन पहले हमारी काउ को भी ऐसे ही लेकर गए थे और उसको बेच दिया था, ठीक है, कहीं मेरे साथ ऐसा ना हो। फिर उसने जब यहां पर बुक में पिक्चर्स देखे तो उसने उन पिक्चर्स को रिलेट किया, काउ को अपनी काउ के साथ, बकरी को अपने पड़ोसियों की बकरी के साथ, हॉर्स को तहसीलदार साहब के हॉर्स के साथ, ठीक है। इसका मतलब भोली जो है वो पूरी तरीके से पागल नहीं थी। She was not a foolish person, वो एक बेवकूफ लड़की नहीं थी, ठीक है। She has understanding, वो चीजों को समझती थी, बट थोड़ा धीरे, टाइम लेकर, ठीक है। She was a slow learner. अब टीचर ने क्या कहा भोली के पास में खड़े होके? उन्होंने कहा what's your name little one, क्या नाम है तुम्हारा बेटा? भो भो भो। अब भोली अपना नाम बोलने लगी। She could stammer no further than that, तो वो अपना पूरा नाम बोल ही नहीं पाई, हकलाने लगी। Then she began to cry and tears flowed from her eyes in a helpless flood. और इतना बोलकर वो रोने लगी, आंखों से बहुत सारे आंसू बहने लगे, ठीक है। अब क्या हुआ आगे? आ, She kept her head down as she sat in her corner, not daring to look up at the girls who she knew were still laughing at her. उसने अपना सिर झुका लिया। उसकी इतनी हिम्मत नहीं हो रही थी कि वो अपना सिर ऊपर उठा सके, क्योंकि उसको पता था कि क्लास की जो दूसरी लड़कियाँ हैं वो उस पर हंस रही होंगी। उसमें इतना करेज नहीं था कि वो उन लड़कियों से आँखें मिला सके। ठीक है, अब आगे क्या हुआ? When the school bell rang, all the girls scurried out of the classroom. अब जब स्कूल की बेल बजी तो सारी लड़कियाँ स्कूल से बाहर भाग गईं, but Bholi dared not leave her corner. लेकिन भोली अपने कॉर्नर पर ही बैठी रही। हर हेड स्टिल लोवर्ड, उसका सिर अब भी झुका हुआ था। She kept on sobbing, वो लगातार रोए जा रही थी। BHOLI, the teacher's voice was so soft and soothing. तभी उसे सुनाई देता है कि उसकी टीचर उसे आवाज़ लगा रही है, बहुत ही सॉफ्ट और, अ, पोलाइट वॉइस में। In all her life she had never been called like that. उसकी पूरी ज़िंदगी में किसी ने भी उससे इतना पोलाइटली, इतना सॉफ्टली बात नहीं की थी। It touched her heart. इस बात से भोली को बहुत अच्छा लगा। Get up, said the teacher. उसके टीचर ने कहा खड़े हो जाओ। It was not a command but just a friendly suggestion. ये कोई टीचर ऑर्डर नहीं दे रही थी कि चलो खड़े हो जाओ, निकलो क्लास से बाहर, नहीं, वो सिर्फ एक सजेशन दे रही थी, एक फ्रेंडली सजेशन कि भोली क्लास ओवर हो गई है बेटा, खड़े हो जाओ। ठीक है, भोली गॉट अप, भोली खड़ी हो गई। अब टीचर ने उसे अपने पास बुलाया और कहा, now tell me your name, मुझे अपना नाम बताओ। Sweat broke out over her whole body. Bholi के पूरे शरीर में पसीना पसीना आ गया। Would her stammering tongue again disgrace her? वो सोचने लगी कि क्या ये जो मेरी लड़खड़ाती हुई जबान है, क्या ये मुझे वापस से शर्मिंदा करवाएगी? For the sake of this kind woman, however, she decided to make an effort. लेकिन उस टीचर के लिए, वो इतनी अच्छी टीचर जो थी, उसकी काइंड टीचर थी, उनके लिए उसने डिसाइड किया कि मैं एक और बार ट्राई ज़रूर करूँगी। <clears throat> She had such a soothing voice, she would not laugh at her. भोली ने सोचा कि इन टीचर की आवाज़ इतनी अच्छी है, ठीक है, ये मेरे पे पक्का नहीं हंसेगी और बाकी लड़कियाँ तो जा चुकी हैं। तो उसने कहा भ भ भ, she began to stammer, वापस से हकलाने लगी।
लड़खड़ाने लगी उसकी जबान। Well done well done the teacher encourage teacher ने उसको एनकरेज किया। Come on now the full name कि हाँ वेरी गुड अब अपना पूरा नाम बताओ। भ, आगे, क्या नाम है पूरा? भ भ, भ BHOLI. At last she was able to say it and felt relieved as if it was a great achievement और फाइनली BHOLI ने अपना पूरा नाम बोला और उसको बड़ा <coughs> एक्सक्यूज मी उसको बड़ा अच्छा लगा, बड़ा रिलीव फील हुआ, ठीक है, उसे ऐसा लगा जैसे उसने अपनी लाइफ में बहुत बड़ा अचीवमेंट गेन कर लिया हो। वेल डन टीचर ने उसे अप्रिशिएट किया। Well done the teacher patted her affectionately teacher ने उसकी पीठ थपथपाई बड़े प्यार से और कहा put the fear out of your heart अपने डर को अपने दिल से बाहर निकाल दो and you will be able to speak like everyone else और देखना फिर तुम और दूसरे लोगों की तरह ही बिना अटके बोल पाओगी। BHOLI looked up as if to ask BHOLI ने उसके टीचर को देखा जैसे वो पूछ रही हो। रियली क्या वाकई में? Yes yes it will be very easy तो उसकी टीचर ने कहा हाँ हाँ देखना, बहुत आसान है। You just come to school every day बस तुम्हें रोज स्कूल आना होगा। Will you come क्या तुम स्कूल आओगी? BHOLI नॉडेड BHOLI ने सिर हिलाया हाँ। No say it aloud teacher ने कहा, नहीं, मुँह से बोलो, क्या तुम स्कूल आओगी? ये यस और BHOLI ने कहा yes and BHOLI herself was astonished that she had been able to say it और BHOLI खुद ये देखकर हैरान रह गई कि वो ये वर्ड बोल पाई। Didn't I tell you teacher कहती है, देखा, कहा था ना मैंने, ठीक है, अपना डर निकाल दो और फिर तुम बोल पाओगी। Now take this book इसके बाद टीचर कहती है कि ये book low. The book was full of nice pictures and the pictures were in colour ठीक है, उस बुक में बहुत सारे पिक्चर्स थे, कलर्ड पिक्चर थे, डॉग के, कैट के, गोट के, हॉर्स के, पैरट के, टाइगर के, काउ के, बिल्कुल लक्ष्मी के जैसी। And with every picture was a word in big black letters और हर पिक्चर के साथ एक वर्ड लिखा हुआ था बड़े बड़े ब्लैक लेटर्स में। क्या लिखा होगा? उन एनिमल्स का name. In one month you will be able to read this book. Teacher कहती है कि विद इन वन मंथ तुम इस बुक को पढ़ पाओगी। Then I will give you a bigger book और फिर मैं तुम्हें एक बड़ी बुक दूँगी, इससे भी बड़ी बुक दूँगी। देन अ स्टिल बिगर और फिर जब तुम उसको पढ़ने लगोगी तो उससे भी बड़ी बुक दूँगी, ठीक है। In time you will be more learned than anyone else in this village. धीरे धीरे समय के साथ साथ तुम इस गाँव में सबसे ज्यादा पढ़ी लिखी लड़की बन जाओगी। Then No one will ever be able to laugh at you और फिर देखना कोई भी कभी भी तुम पर हंस नहीं पाएगा। ठीक है? People will listen to you with respect and you will be able to speak without the slightest stammer. लोग तुम तुम्हें इज्जत के साथ सुनेंगे, ठीक है, और तुम बिना किसी झिझक के, बिना स्टैमरिंग के बोल पाओगी। अंडरस्टूड? समझ गई? नाउ गो होम, अब घर जाओ, and come back early tomorrow morning, और कल सुबह जल्दी स्कूल आ जाना। BHOLI felt as if it suddenly uh, as if suddenly all the bells in the village temple were ringing and the trees in front of the school house had blossomed into big red flower. अब BHOLI को ऐसा लगा जैसे अचानक से सारे मंदिरों की घंटियाँ एक साथ बजने लगी हो, ठीक है, और स्कूल के बाहर जो पेड़ हैं उन सब पे लाल लाल फूल खिल गए हों। Her heart was throbbing with new hope and new life. BHOLI का जो दिल था वो नई उम्मीदों के साथ धड़क रहा था। पहली बार उसे अपनी लाइफ में ऐसा फील हुआ था कि उसकी लाइफ मीनिंगलेस नहीं है और उसकी लाइफ में भी कुछ अच्छा हो सकता है। अब आगे BHOLI के साथ क्या हुआ वो हम डिस्कस करेंगे हमारे नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। इसे एक बार दोबारा रीड करिएगा और इसकी वर्कशीट को सॉल्व करिएगा, ठीक है। Till then take care, bye everyone.